गुड इवनिंग फ्रेंड्स। दोस्तों, आज हम लोग 508 508 का unit 7 के बारे में बात करने वाला हूँ। यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न को देखिए, कैसे एक शिक्षक सकारात्मक और प्रेरक, संवेदनात्मक तथा सामाजिक वातावरण दे सकता है, या फिर इसको दूसरे ढंग से प्रश्न पूछ सकता है कि आप विद्यालय में क्या परिवर्तन करेंगे, क्या व्यवस्था करेंगे जिससे बच्चों को विद्यालय आमंत्रित और स्वागत कर रहा हो। इस तरह का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। दोस्तों, इस प्रश्न में छिपा हुआ है कि विद्यालय को कैसे आप सजाएंगे, स्वास्थ्यकर कैसा होगा, बच्चों को आरामदेह, आकर्षक यानी ललचाने वाला होना चाहिए। जैसे हम लोग बाजार जाते हैं, हमारे साथ बच्चा रहता है तो तरह-तरह के रंग बिरंगे खिलौने देख करके बच्चे मचल जाते हैं लेने के लिए और लेने की कोशिश करने लगते हैं। माँ बाप को प्रेशर देने लगते हैं, माता पिता को प्रेशर देते हैं कि ये मुझे चाहिए ही चाहिए। इसी तरह से आप विद्यालय में क्या सुविधा लाएंगे, कौन-कौन सा कार्यक्रम करेंगे, कौन-कौन सा कार्यक्रम आप बच्चों से करवाएंगे, आप कौन सा करेंगे, ताकि बच्चों को लगे कि विद्यालय परिवार मेरा स्वागत कर रहा है, मुझे आने के लिए आमंत्रित कर रहा है, न्योता दे रहा है। वहाँ बच्चों को सकारात्मक और प्रेरक लगेगा। तो ये कैसे संभव है, इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, लास्ट में आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, इसलिए सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दें। और मेरे चैनल पर यदि आप नए हैं तो स-, लाल रंग का नीचे सब्सक्राइब वाला बटन होगा, इसको दबा दें और इसके बगल में बेल आइकन बटन होगा, इसे भी दबा दें ताकि आने वाले मेरे जितने भी वीडियो होंगे सभी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा, मिलता रहेगा। दोस्तों, एक्चुअली है क्या, बहुत सारे लोग अभी कह रहे हैं कि आपका वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है। उसका कारण है जो जो बेल आइकन बटन को नहीं दबाए हैं उनके पास वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है। इसलिए बेल आइकन बटन को ज़रूर ऑन करके रखेंगे, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को दबा के रखें। चलिए हम लोग इसको देखते हैं।
विद्यालय का वातावरण प्रेरक, संवेदनात्मक एवं सामाजिक होना चाहिए। विद्यालय का भौतिक वातावरण, संवेदनात्मक वातावरण एवं सामाजिक वातावरण बच्चों को आमंत्रित और स्वागत करता है। इससे बच्चे विद्यालय खींचे चले आते हैं। देखिए, विद्यालय में तीन तरह का वातावरण होता है। सबसे पहला है भौतिक वातावरण। आपका विद्यालय का भवन कैसा है, साफ सफाई वहाँ कैसा रहता है, फल फूल बगीचे वगैरह विद्यालय के अंदर है या नहीं, विद्यालय भवन ठीक ढंग से रंगाई पुताई किया गया है या नहीं, फर्नीचर बैठने वाले ठीक ढंग वाले हैं या नहीं, खेल का मैदान खेल का मैदान है या नहीं, ये सभी चीज़ें आपका भौतिक वातावरण में आता है। संवेदनात्मक वातावरण हुआ संवेदना व्यक्त करना। आप जिस कैटेगरी के जो बच्चे हैं उसके जैसा बनकर, उसके जैसा होकर बात करना संवेदनात्मक वातावरण कहलाता है, सृजित होता है। संवेदना व्यक्त करना। मान लीजिए कोई बच्चा आज बहुत गरीब है और खाना खाकर नहीं आया है, आपको पता चला, उसको थोड़ा सा प्यार करते हैं और थोड़ी बहुत कुछ यदि मदद कर देते हैं तो उसको लगेगा मेरे बारे में सर सोच रहे हैं। इस तरह दूसरे बच्चे भी देखें देखेंगे तो उन्हें भी लगेगा सर का व्यवहार कितना अच्छा है। तो संवेदना व्यक्त करना चाहिए। साथ ही सामाजिक वातावरण। सामाजिक वातावरण क्या है कि समानता का भाव, समानता का भाव। देखिए, विद्यालय में अलग-अलग तरह के बच्चे आते हैं, अलग जाति धर्म के, अलग अलग जाति, अलग धर्म, अलग भाषा, अलग संस्कृति, सब अलग-अलग तरह के लोग आते हैं। यहाँ तक कि लड़का लड़की भी अलग दो लिंग के भी आते हैं। अब यहाँ पर आपको सभी के साथ समान व्यवहार करना है, किसी को अधिक नहीं मानना है और किसी से आपको नहीं मानने जैसा व्यवहार नहीं, उससे नफरत भी नहीं करना है। ऐसा वातावरण आपके यहाँ यदि हो, भौतिक वातावरण, संवेदनात्मक वातावरण और सामाजिक वातावरण, तो निश्चित रूप से बच्चों को लगेगा कि विद्यालय हमें आमंत्रित कर रहा है, स्वागत कर रहा है।
एक विद्यालय में विभिन्न जाति, धर्म, भाषा, संस्कृति, लिंग के बच्चे आते हैं। उन्हें इसकी विभिन्नता के आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। सभी के लिए एक समान व्यवहार करना चाहिए। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों, बच्चे अपने को अपमानित महसूस करते हैं। ये थोड़ा सा समझने की बात है। दोस्तों, हम लोग विशेष आवश्यकता वाले बच्चे को पढ़ चुके हैं। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विद्यालय में कभी-कभी अपमानित जैसा महसूस होता है, या कुछ बच्चे उन्हें कुछ अपशब्द कह करके पुकार देते हैं। जैसे कोई मान लीजिए पैर से थोड़ा तकलीफ है तो उसे कोई लंगड़ा कह देता है। किस, किसी का कुछ आँख से प्रॉब्लम है तो काना या अंधा कह देता है। किसी को कम सुनाई देता है तो बहरा कह देता है। तो ये सभी शब्द लोगों के दिल को चोट पहुंचाता है, लोगों को दर्द महसूस कराता है। इसलिए बच्चों को, इन सभी बच्चों को विशेष मदद की ज़रूरत है। आप उसे मदद करें। बच्चों का व्यवहार को देखें कि कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है जो इन्हें अपमानित वाले शब्द कह रहे हैं। इनके व्यवहार, इनके कुछ विशेष आवश्यकताएँ होती है। जैसे मान लीजिए कुछ बच्चा है जो पैर से प्रॉब्लम है तो हो सकता है वो शौचालय का जो ऊँचा सीढ़ी है उसको चढ़ नहीं पाए। उसका जो कक्षा कक्ष है वो दो तल्ला के ऊपर है, वहाँ पर जाने में इसे दिक्कत हो। तो इन सभी चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देने से बच्चे को लगता है कि विद्यालय मुझे आकर्षित कर रहा है, खींच रहा है। इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को कोई असुविधा नहीं हो। उसके साथ कोई भी बच्चा अभद्र भाषा का प्रयोग नहीं करे। असुविधा का भी ध्यान रखना है। जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं उन लोगों को तरह तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती है, जो हम लोग बात किए कि किसी को पैर का प्रॉब्लम रहता है, किसी चलने फिरने से दिक्कत होता है, किसी को देखने से दिक्कत होता है। तो उन लोगों को कैसा सुविधा दें जो उन लोगों को कोई तरह की तकलीफ नहीं हो या सुविधा नहीं हो, इस पर ध्यान देना है। प्रेरक संवेदनात्मक सामाजिक वातावरण के निर्माण में एक शिक्षक को निम्नलिखित कदम उठाने चाहिए। कई इन इन सभी के वातावरण निर्माण के लिए प्रेरक संवेदनात्मक और सामाजिक वातावरण के लिए क्या क्या आप करेंगे? अभिवादन कार्यक्रम। अभिवादन कार्यक्रम में क्या करना है कि शिक्षक कक्षा कक्ष के दरवाजे पर प्रत्येक विद्यार्थी का नाम से अभिवादन करता है। इससे बच्चों का मन प्रसन्न हो जाता है।
हम सभी सभी लोग मानव मात्र प्रशंसा के भूखे होते हैं। आप किसी लोगों का बड़प्पन करें, उसकी कुछ बातें, अच्छी वाली बातें करेंगे तो मन खिल जाता है। और बात करते समय किसी का नाम लेकर हम बात करते हैं तो एक अच्छा इमेज, एक अच्छा प्रभाव पड़ता है। तो कक्षा कक्ष के दरवाजे पर शिक्षक खड़ा रह करके जब बच्चा प्रवेश करें तो यहाँ पर विद्यार्थियों का अभिवादन किया जा सकता है। नव आगंतुक क्लब, नव आगंतुक क्लब क्या है कि प्रत्येक साल कुछ नए बच्चे विद्यालय में नामांकित होते हैं। इन बच्चों का स्वागत किया जाना चाहिए। स्वागत करने के लिए क्लास के बच्चे, यानी जिस क्लास में जिसका नामांकन हुआ हो, उसके बच्चे और शिक्षक कोई गतिविधि कर सकते हैं, ताली बजा सकते हैं, उसके लिए कुछ एक स्वागत गीत गा सकते हैं या कुछ भी उन्हें पुष्प गुच्छ देकर स्वागत कर सकते हैं। ये ऐसा करने से उसको अच्छा, अंदर से अच्छा महसूस होगा और विद्यालय हमेशा आना चाहेगा। स्थान बदलना, दोस्तों कक्षा में किसी बच्चे को एक ही स्थान पर बैठे रखने से प्रॉब्लम होता है, उन्हें अच्छा नहीं लगता है। देखिए इस तरह का मान लीजिए कक्षा है और यहाँ पर आपका ब्लैक बोर्ड है, आप यहाँ पर रहते हैं, जो पीछे बैठा हुआ है हमेशा यदि पीछे बैठता है तो इसके मन में हीन भावना होगी, और जो आगे बैठता है उसे अच्छा लगता है, सब कोई आगे बैठना चाहता है। तो आगे वाला तो अच्छा महसूस कर ही रहा है, लेकिन पीछे वाला उसको अच्छा नहीं लग रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, रोटेशन फार्मूला अपनाएंगे या फिर बच्चों का क्रम बदल देंगे। जो आज यहाँ बैठा है परसों इसके ऊपर चला जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा। ऐसे करने से, स्थान बदलने से एक तो दूसरे दूसरे दोस्तों के साथ बैठने का अवसर प्राप्त होता है, साथ में एक दूसरे को के साथ जो भी कार्यक्रम या जो भी गतिविधि, जो भी प्रयोग आप क्लास में करवाएंगे वह एक दूसरे से साझा करने का मौका मिलता है। एक दूसरे के साथ, अभी इसके साथ ये बैठा हुआ है, कल रह करके ऊपर चला जाएगा और ये यहाँ चला आएगा, यहाँ तो दूसरा लोग मिल गया। तो एक दूसरे से, अलग सहपाठी से बातचीत करने का अवसर मिलता है। बातचीत नहीं, साथ साथ में बातचीत के साथ साथ कोई भी जो काम होता है, प्रयोग होता है, गतिविधि होता है, उसको करने का मौका मिलता है, जिससे अपने अनुभव, चूँकि अभी तक ये दोनों ही अनुभव साझा कर रहे थे, लेकिन जब क्रम बदल रहा है तो हो सकता है इसके साथ अपना आज अनुभव को शेयर करेगा, इसके साथ शेयर कर सकता है, इसके साथ शेयर कर सकता है। इसलिए हम लोगों को रोटेशन, बच्चों का स्थान बदलते रहना चाहिए। प्रत्येक बच्चों में संपर्क रखा जाना चाहिए, प्रत्येक बच्चों से संपर्क। बच्चे शिक्षक को विश्वास पात्र मानते हैं और अपनी सभी समस्याओं को खुलकर बताते हैं, जिससे कक्षा का वातावरण भयमुक्त हो जाता है। दोस्तों, ये ज़रूरी है, ऐसा यदि आप करेंगे तो एक अच्छा वातावरण का निर्माण होगा। दोस्तों, यदि आप सभी को 508, 9 या फिर 10 का नोट्स चाहिए जो मेरे द्वारा लिखा गया है, कुछ आपको हाथ से लिखा हुआ मिलेगा, कुछ कंप्यूटर से टाइपिंग किया हुआ, जो मैंने टाइपिंग किया हूँ। इसलिए कि देखिए, जब एक पेज में कंप्यूटर से टाइपिंग करते हैं तो ज़्यादा मटेरियल्स आ जाता है और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि हम इसका प्रिंट आउट निकाल करके पढ़ते हैं। हाथ से लिखा हुआ बहुत ज़्यादा पेज बन जाता है, लेकिन मैं अपने ही शब्दों को यदि कंप्यूटर में टाइप कर देता हूँ तो कम पेज में आता है, तो उसका खर्चा बच जाता है। इसलिए मैं कुछ तो ये आपको मिल जाएगा हाथ से लिखा हुआ और कुछ आपको मिलेगा कंप्यूटर से टाइप किया हुआ। यदि आपको ये नोट्स आपको चाहिए तो मेरे व्हाट्सएप नंबर इस पर आप मैसेज करेंगे। इसका मात्र कॉस्ट है पचास रुपये, पीडीएफ में मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।